किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त रामलाल धाकड़ और स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम PS 1569 सोयाबीन के बारे में बात करेंगे। इसके लिए आज मैं अपने सोयाबीन के प्लॉट पर आया हूं, जहां पर मैंने PS 1569 सोयाबीन लगा रखा है। आपको वीडियो में जो सोयाबीन दिखाई दे रहा है ये हमारा ही सोयाबीन है और इस सोयाबीन की बुआई हमने 21 जून के दिन की थी। मतलब कि जिस समय पर यह वीडियो शूट किया जा रहा है उस समय पर यह सोयाबीन 40 दिनों से ऊपर का हो चुका है। आपको इस साइड पर जो सोयाबीन दिखाई दे रहा है ये हमारा प्लॉट है और इस साइड पर जो सोयाबीन दिखाई दे रहा है ये मेरे अंकल का प्लॉट है। तो दोनों प्लॉट की हाइट काफ़ी अच्छी है, अभी फसल काफ़ी अच्छी कंडीशन में है, लेकिन मेरे अंकल का जो प्लॉट है उसमें सोयाबीन के कुछ पौधे नीचे गिरने लग गए हैं। तो इसका क्या कारण है इसके बारे में भी हम आगे डिटेल से चर्चा करेंगे और हम इसके साथ यह भी बात करेंगे कि PS 1569 सोयाबीन किसानों के लिए कितनी कारगर साबित हो सकती है, क्योंकि जब से जे एस पिचानवे साठ सोयाबीन फेल हुई है तब से किसानों को ऐसी वैरायटी की तलाश है जो वैरायटी उत्पादन भी अच्छा दे, जिस वैरायटी में पीला मोज़ेक वायरस का अटैक भी ना हो और वह वैरायटी कम समय में पककर भी तैयार हो जाए। तो क्या PS 1569 सोयाबीन पिचानवे साठ को रिप्लेस कर सकती हैं, इसी के बारे में ये वीडियो होने वाला है। तो इसके लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास आए घंटे के निशान को भी दबा दीजिए। किसान भाइयों, अब अगर इस सोयाबीन के बारे में बात करें तो इस सोयाबीन की बुआई 16 इंच की दूरी पर की गई है, मतलब कि लाइन से लाइन के बीच की दूरी 16 इंच है। और सीड रेट के बारे में बात करें तो हमने इसका सीड रेट थोड़ा ज़्यादा डाल दिया, जिसकी वजह से पौधे काफ़ी अधिक दिखाई दे रहे हैं और सोयाबीन नीचे गिरने की संभावना भी बन रही है। वैसे हमने इसका सीड रेट 40 किलोग्राम प्रति एकड़ रखा है, लेकिन अगर आप पंद्रह उनसत्तर सोयाबीन लगाते हैं तो इसका सीड रेट 15 से 18 किलोग्राम प्रति बीघा, मतलब कि 30 से 35 किलोग्राम प्रति एकड़ तक ही रखना चाहिए। अगर इस सोयाबीन की हाइट के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, मेरे घुटनों से ऊपर तक, मतलब लगभग मेरी जांघ के बराबर इसकी हाइट हो चुकी है। और अगर पौधे की मौजूदा कंडीशन के बारे में बात करें तो इस समय पर पौधे में फ्लावरिंग चल रही है और कुछ पौधों में फूलों से छोटी-छोटी फलियों के नमूने बनना भी शुरू हो चुके हैं। किसान भाइयों, इस वैरायटी में सफ़ेद रंग के फूल आते हैं और इस वैरायटी में रुहेदार फलियां निकलती हैं। और पत्तों की बात करें तो पत्ते इसमें नुकीले होते हैं। अब अगर इस वैरायटी में आने वाले कीट और रोगों के बारे में बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं पीला मोज़ेक वायरस के बारे में। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह वैरायटी पीला मोज़ेक वायरस के प्रति ज़्यादा सहनशील नहीं है, क्योंकि आपको वीडियो में सोयाबीन के कुछ पौधे पीले दिखाई दे रहे हैं तो उन पौधों में पीला मोज़ेक वायरस का अटैक हो चुका है।
और जैसे जैसे ये सोयाबीन लॉन्ग ड्यूरेशन में जाएगा, वैसे वैसे इस सोयाबीन में पीला मोज़ेक बढ़ने के काफ़ी ज़्यादा चांस हैं। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप इस वैरायटी को लगाकर पीला मोज़ेक को कंट्रोल कर लेंगे तो आपकी सोच गलत साबित हो सकती है, क्योंकि ये वैरायटी पीला मोज़ेक वायरस की 100 प्रतिशत सहनशील नहीं है। इसके अलावा अगर अन्य कीट और बीमारियों के बारे में बात करें तो स्टेम फ्लाई के बारे में हम अभी कुछ भी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि मैंने खुद पहली बार इस वैरायटी को लगाया है और इस समय पर स्टेम फ्लाई का अटैक नहीं है। लेकिन हो सकता है भविष्य में इस सोयाबीन में भी स्टेम फ्लाई का अटैक हो जाए, तो उसकी जानकारी भी हम आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर देने की कोशिश करेंगे। और इल्लियो और सफ़ेद मच्छर के बारे में बात करें तो जैसे सभी सोयाबीन में इल्लियो और सफ़ेद मच्छर का अटैक होता है, वैसे ही इस सोयाबीन में भी हुआ है। और हमने इस सोयाबीन में एक बार इमामेक्टिन बेंजोइट और थायोमेथेक्सोम का स्प्रे किया है। अगर आप वीडियो में देखोगे तो आप ये देखोगे कि हमारा जो सोयाबीन है इसकी हाइट थोड़ी सी छोटी है। तो इसका कारण ये है कि हमने एक बार इस सोयाबीन में हर्बिसाइड का स्प्रे किया था, जिसकी वजह से इस सोयाबीन में थोड़ी सी स्कॉर्चिंग भी हो गई थी और इस सोयाबीन की हाइट थोड़ी कम है। लेकिन जो मेरे अंकल की सोयाबीन है, उस सोयाबीन में सीड रेट भी थोड़ा सा ज़्यादा है और उस सोयाबीन की हाइट काफ़ी अधिक है। क्योंकि यह जो खेत है, इस खेत में हम अफीम बोते हैं, इसलिए हम हर साल इसमें देसी खाद डालते हैं। तो देसी खाद की वजह से इस सोयाबीन की हाइट काफ़ी अधिक हो गई और जब तेज़ बरसात हुई थी उस समय पर इस सोयाबीन के कुछ पौधे नीचे भी गिर गए। जिन पौधों में भी अभी फूल आ रहे हैं, लेकिन अगर तेज़ बरसात होती है तो नीचे गिरे हुए पौधों में फंगस लगने का खतरा रहेगा और उस सोयाबीन के पैदावार में इफ़ेक्ट पड़ सकता है। अगर इस वैरायटी के पकने के समय के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, गर्मियों में इस सोयाबीन को हमने लगाया था, लेकिन गर्मियों में इसके पकने के समय का एग्जैक्ट टाइम हमें पता नहीं चला था, क्योंकि कुछ किसानों के यहाँ पर यह सोयाबीन सौ दिन में पक गई, कुछ किसानों के सोयाबीन ने 110 दिन लिए थे और हमारे यह सोयाबीन 112 दिनों में पककर तैयार हुई थी। लेकिन पिछले साल जिन किसानों ने बरसात के मौसम में इस सोयाबीन को लगाया था, उस किसानों से हमने बात की है तो उन्होंने बताया कि ये वैरायटी नब्बे पचानवे दिनों में पककर तैयार हो जाएगी। तो अगर अंत में बात करें कि क्या यह सोयाबीन जे एस पिचानवे साठ को रिप्लेस कर सकती है, क्या पिचानवे साठ की जगह पर इस सोयाबीन को लगाना सही रहेगा, तो किसान भाइयों, हाइट तो इस सोयाबीन की पिचानवे साठ से भी अधिक होती है, उत्पादन भी इसका अच्छा निकल रहा है, लेकिन इस सोयाबीन में पीला मोज़ेक का भी अटैक होता है। अगर आपके क्षेत्र में पीला मोज़ेक की ज़्यादा समस्या आती है तो आप इस वैरायटी को ना लगाएं, इसके बदले में आप जो नई नई वैरायटियाँ चल रही हैं उन वैरायटियों को लगा सकते हो। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में बस इतना ही। मैं बस आपको यही कहना चाहूँगा कि अगर आप PS 1569 सोयाबीन लगा, लगाना चाहते हैं या फिर लगाते हैं तो आप इस वैरायटी का सीड रेट बहुत ही कम रखें, क्योंकि अगर आप ज़्यादा सीड रेट रखोगे तो सोयाबीन के पौधे बड़े होकर नीचे गिरने की संभावना रहेगी।
और इस वैरायटी के अलावा भी हमने एन आर सी एक सौ अड़तीस, ब्लैक बोल्ड एन आर सी एक सौ बयालीस और आर वी एस दो हज़ार एक चार वैरायटी को भी लगाया है। तो क्या आपको उन वैरायटी की भी जानकारी चाहिए, कमेंट करके अवश्य बताना। और आपको हमारी यह सोयाबीन कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताइए। चले मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।